हेलो फ्रेंज आए आज हम लोग आज से हम लोग स्टार्ट करते हैं साइन्टिस्ट भी और टेक्निकल एसिस्टेंट का क्वेश्टेंज जो के कंप्यूटर नेटवर्क का क्वेश्चन है हमारा पहला क्वेश्चन है कि टाइम टूली फिल्ड इन डा आई-पी डेटाग्राम इस यूज्ट आपने टेटियल के बारे में सुना होगा आई-पी डेटाग्राम में कि उसका हम क्यों यूज करते हैं आई यह पहले हम लोग आई-पी डेटाग्राम को समझते हैं यह जो आई-पी हेडर फाइल हमारा जो जाता है नेटवर्क ले ऐसे इसमें वर्जन होता ह और जो तीसरे फिल्ड में पहला फिल्ड होता है उसको TTL कहते हैं time to leave time to leave का mainly काम क्या होता है जैसे कि हम source to destination जो चीजे भेजते हैं उस बीच routers होता है the time to leave is the number of hopes that a packet is permitted to a travel before being discarded by a router आईए हम लोग ये एक example के साथ समझते हैं काम क्या होता है yeah simple question, ये हमारा source है, ये destination इसमें अगर let example हम माल लेते हैं, TTL equals to 3 हम लोग 3 लेते हैं तो क्या ये TTL equals to 3 है हमारा इस पर ये source है, ये destination है, बीच में ये 3 जो है हमारा router है, router 1, router 2 और router 3 यहां हम TT equals to 3 लिएं तो 3 पे TT equals to 3 TT equals to 2 TT equals to 1 TT equals to 0 इसे हमारा destination पे reach out हो गया लेकिन वहीं पर हम यहां पे देखते हैं TT equals to 2 लेकर TT equals to 2 1 और 0 यह वहां तक पहुच नहीं पाया तो यही काम है TTL का time to leave का कि हमको estimated hope count देना आईए एक और example है जो हम लोग देखते हैं और समझते हैं इसका काम क्या होता है यही same चीज है हम लोग source लिए destination लिए और आप एक एक ग्जामपल देखिए TTL कैसे reach कर रहा है तो इसका जो सही जवाब होगा होगा to prevent packet looping मतलब हमारा packet destination तक सही तरीके से पहुच सकी यही काम है हमारा time to leave का तो यही चीज़ दिखा है if the limit is not defined then the packet can go in infinite loop अगर हम लोग limit पताएंगे तभी तो वो infinite loop में नहीं जाएगा तो आगे भी और सारे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और notification बटन पे क्लिक कीजिए प्राइब कीजिए